Hyundai Creta Indian market में सबसे ज्यादा बिकने वाली Mid-Size SUVs में से एक है और बता दें कि कंपनी ने March 2020 में सेकेंड जनरेशन क्रेटा को लॉन्च किया था और तब से लेकर अब तक इस SUV ने बाजार में अपनी अच्छी पकड़ बनाई हुई है। वहीं Indian market में क्रेटा की कामयाबी को देखते हुए कंपनी ने हाल ही में इस SUV के नाइट एडिशन को भी मार्केट में लॉन्च किया। इसी के साथ अब इस SUV से जुड़ी एक और अच्छी खबर सामने आ रही है कि कंपनी जल्द ही क्रेटा के नए अवतार यानी कि hyundai creta facelift 2023 को जल्द ही पेश कर सकती है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों को autonest पर और मैं हूं आपके साथ मनीषा। एक रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी ने पुराने मॉडल क्रेटा की सप्लाई को बंद कर दिया है और March तक इसके नए मॉडल को डीलरशिप तक पहुंचाया जाएगा। वहीं उम्मीद की जा रही है कि कंपनी अपने इस अपडेटेड क्रेटा को 2023 Auto Expo जो कि हाल ही में होने वाला है उसमें पेश कर सकती है। तो चलिए आज के इस वीडियो में आपको बताते हैं कि कैसी होगी ये नई Hyundai Creta। Hyundai Creta facelift exterior. Hyundai Creta का ये नया अवतार बाहरी तौर पर Hyundai की नई टक्सन से इंस्पायर्ड होगा और इसमें आपको एक नए पैरामेट्रिक फ्रंट ग्रिल के साथ LED DRL fin shaped alignment देखने को मिलेंगे और साथ ही इस SUV में आपको बूमरैंग शेप्ड के LED tail lights और नए डिजाइन 17 इंच के अलॉय व्हील्स भी आपको इसमें मिल जाएंगे और इसी के साथ एक नए डिजाइन का टेल गेट भी आपको इसमें देखने को मिलेगा। Hyundai Creta facelift interior. Hyundai Creta facelift के इंटीरियर की अगर बात करें तो इसके कैबिन का लेआउट मौजूदा मॉडल के जैसे ही रहने वाला है, लेकिन ये उम्मीद की जा रही है कि ये नई क्रेटा एक नई कलर स्कीम में पेश हो सकती है। वहीं इस कार में wireless Apple CarPlay, Android Auto के साथ एक बड़ा इंफोटेनमेंट सिस्टम भी आपको देखने को मिल सकता है और इसके अलावा इस SUV में आपको अल्कजार जैसे एक फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी मिल जाएगा। Hyundai Creta facelift features. ये नई Creta advance driver assistant system यानी कि एडास फीचर से लेस होगी। साथ ही इसमें आपको adaptive cruise control, lane keep assist, rear cross traffic collision और ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर के साथ फ्रंट कोलाइजन से बचाव के लिए इमरजेंसी ब्रेकिंग जैसे और भी कई सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। Hyundai Creta facelift engine. Creta facelift 2023 के इंजन के बारे में बताया तो इसमें मौजूदा पावर ट्रेन ऑप्शन को ही जारी रखा जाएगा, जिसमें आपको 1.5 लीटर MPI petrol और 1.5 लीटर CRDI diesel के साथ 1.4 litre TGDI turbo petrol engine मिल जाता है। इसके साथ ही इसमें आपको 6 speed manual, 6 speed IMT, 6 speed IVT और 7 स्पीड DCT transmission option भी मिलेंगे। Hyundai Creta facelift price. एक अनुमान के मुताबिक नई क्रेटा अपने मौजूदा मॉडल से कम से कम 50,000 रुपए महंगी होगी और Indian market में ये car Kia Seltos, Maruti Grand Vitara, Toyota Hyryder और फॉक्सवैगन टाइगुआन के साथ ही स्कोडा कुशाक को कड़ी टक्कर देगी। आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखते रहने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें। बाकी मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।